अगला टॉपिक हम देखेंगे उत्तर प्रदेश की नदियाँ होंगी, प्रमुख झीलें, बाँध, ताल, साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की जो रामसर स्थल भूमि उनको कवर करेंगे। नदियों के उद्गम स्रोत के आधार पर उत्तर प्रदेश की नदियों को तीन भागों में विभाजित किया गया है। तो तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, एक है हिमालय से निकलने वाली जो नदियां हैं, दूसरा गंगा के मैदान से निकलने वाली नदियां, तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियां। गंगा और यमुना उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदियां हैं। इनका बहाव उत्तर में हिमालय तथा दक्षिण में विंध्याचल द्वारा निर्धारित है। उत्तर प्रदेश की अन्य प्रमुख नदियों में घाघरा, गोमती, चंबल, सोन, कर्मनाशा, चंद्रप्रभा, रिहंद, बेलन एवं धसान उल्लेखनीय हैं। हिमालय पर्वत से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां गंगा, यमुना, काली शारदा, रामगंगा, घाघरा, गंडक और राप्ती हैं। वहीं पर उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग से निकलने वाली प्रमुख नदियों में गोमती नदी है, वरुणा है, पांडो है, सई है और ईशन है। प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां चंबल, बेतवा, केन, सोन, टोंस, कन्हार तथा रिहंद नदी है। भाई ये एक एक करके देखते हैं। बात की जाए गंगा नदी की, तो उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नदी गंगा नदी है। तो उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नदी कौन सी है दोस्त? गंगा नदी है। उत्तर प्रदेश में गंगा नदी की जो लंबाई है वह 1450 किलोमीटर लंबा मार्ग तय करती है। गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदियां रामगंगा, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, तो गंडक, बूढ़ी गंडक, रामगंगा, घाघरा, बागमती, कोसी एवं यमुना है। ये गंगा की प्रमुख सहायक नदियां हैं। गंगा के उत्तर किनारे से जो मिलने वाली सहायक नदियां हैं रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी व बागमती तथा दक्षिण किनारे से जो मिलने वाली नदियां हैं इनमें जो है यमुना, टोंस एवं सोन नदी है। गंगा नदी यमुना एवं पौराणिक सरस्वती नदी से प्रयागराज में मिलती है। गंगा नदी का उद्गम गोमुख गंगोत्री हिमनद से होता है। उद्गम स्थान पर गंगा की मुख्य धारा को भागीरथी के नाम से जाना जाता है। भागीरथी एवं अलकनंदा नदी ही संयुक्त धारा गंगा नदी। तो भागी एवं अलकनंदा नदी की ही संयुक्त जो धारा है गंगा नदी है। पंचप्रयाग में आप अच्छे से कवर करते हो, आर ओ आर ओ के टेस्ट में बताया गया अच्छे से। इन दोनों नदियों का जो संगम है वो देवप्रयाग उत्तराखंड में होता है। धौली गंगा नदी अलकनंदा से विष्णुप्रयाग में मिलती है। मंदाकिनी नदी रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है। हरिद्वार से गंगा नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है।
और उत्तर प्रदेश में किस जिले से गंगा नदी यूपी में प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में? तो यह बिजनौर जनपद से। बिजनौर जनपद से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड तथा पश्चिम बंगाल राज्यों से होकर बहती है। उत्तर प्रदेश में कन्नौज के निकट गंगा नदी से रामगंगा नदी मिलती है। गंगा नदी बांग्लादेश में बंगाल की खाड़ी से मिलती है। गंगा नदी के किनारे स्थित उत्तर प्रदेश के प्रमुख नगर फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, प्रयागराज, मिर्जा, वाराणसी, गाजीपुर, गढ़मुक्तेश्वर आदि हैं। कानपुर गंगा नदी के दाएं किनारे पर स्थित है और वाराणसी जो है वो बाएं किनारे पर स्थित है। तो कई बार एग्जाम में पूछा भी गया कि वाराणसी गंगा नदी के किस किनारे पर होगी, तो बाएं है, बा से वाराणसी और बा से बाएं, इस तरह याद भी रख लीजिएगा। थोड़ा मैं से नहीं याद है, थोड़ा वर्ड से भी, बां से बाएं और बा से वाराणसी, तो वाराणसी के बाएं किनारे पर ये गंगा, तो गंगा नदी के बाएं किनारे पर क्या है? वाराणसी है और दाएं किनारे पर कानपुर है। यमुना नदी, यमुना नदी का जो उद्गम है वो बंदरपूस के पश्चिम ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से होता है। यमुना नदी उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली तथा उत्तर प्रदेश में बहती है। यमुना नदी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, इटावा, औरैया, जालौन, हमीरपुर, बांदा, फतेहपुर एवं प्रयागराज जिलों से होकर बहती है। चंबल नदी की बात की जाए तो यमुना नदी से इटावा के पास मिलती है। और आप इस प्रीवियस टॉपिक में आप कवर करके आ रहे हो कि जो अवनालिका अपरदन सबसे अधिक जो प्रभावित जिला है वो इटावा है। वहाँ पर चंबल नदी है बीहड़ के नाम से, जो कि बीहड़ बनाती है अवनालिका अपरदन से, बीहड़ क्षेत्र। अगला है बेतवा नदी जो है वो यमुना नदी से हमीरपुर के निकट मिलती है। बांदा में जो भोजहा के निकट यमुना नदी से केन नदी मिलती है। तो ये प्रमुख फैक्ट रहे हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर जो है एक उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ, उनके उद्गम स्थान, उनकी लंबाई यहाँ पर हम देखेंगे। तो नदी जैसे कि दिया है गंगा नदी, तो गंगा नदी का उद्गम जो है आप गंगोत्री उत्तराखंड राज्य से संबंधित होगा। उत्तर कुल जो लंबाई है गंगा नदी की वो 2525 किलोमीटर की है। यमुना का भी उद्गम स्थल उत्तराखंड राज्य से तेरह सौ चौरासी किलोमीटर है। घाघरा नदी की कुल लंबाई जो कि तिब्बत से होके आती है, तिब्बत से उद्गम है इसका एक हज़ार अस्सी है। चंबल का देखोगे तो मध्य प्रदेश नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। सोन नदी मध्य प्रदेश से सात सौ अस्सी है। रामगंगा उत्तराखंड से निकलती है, ये भी छः सौ छियानवे किलोमीटर लंबाई है। वहीं पर राप्ती नदी की बात करेंगे तो नेपाल से 640 किलोमीटर के साथ। बेतवा की लंबाई 590 मध्य प्रदेश से। गोमती नदी का उद्गम स्थल जो है गोमत ताल पीलीभीत से जो है ये निकलती, तो ये उत्तर प्रदेश 940 किलोमीटर में है लंबी।
कुल लंबाई। केन नदी की बात की जाए तो मध्य प्रदेश से होकर आती तो ये चार सौ सत्ताईस है। टोंस नदी मध्य प्रदेश दो सौ चौंसठ, शारदा जो है उत्तराखंड तीन सौ पचास। तो ये प्रमुख नदियां हैं जो कि उत्तर प्रदेश में भी हैं और उनके उद्गम स्थल, उनकी कुल लंबाई आपने कवर किया। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश में स्थित कुछ प्रमुख झीलें हैं जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। कीठम झील, सूर सरोवर जो कि आपका ये जो स्थल है ये रामसर स्थल में सूची में शामिल भी है। यूपी में आप जानते हो दस रामसर स्थल हैं, दस। तो उन दसों में कीठम झील, सूर सरोवर आगरा की जो है ये सम्मिलित है। तो आगरा झील का नाम यहाँ दिए, तो झील का नाम ये आपका कीठम, तो ये आपकी रामसर स्थल है, ये आगरा में। गौर झील आपकी कहाँ है? रामपुर में है। बड़ा ताल गोखुर शाहजहाँपुर में है। बरुआ सागर झील अगर पूछा जाता है तो ये झांसी में है। कुंद्रा समुंदर झील उन्नाव में है। मदन सागर महोबा में है। टांडादरी दरारगर्त ये आपका मिर्जापुर जिले में है। बेला सागर जो कि एक कृत्रिम झील है ये आपका महोबा डिस्ट्रिक्ट में है। चित्तौरा झील जो कि आपका बहराइच में है। दरवन झील आपका कहाँ पर है? तो दरवन झील जो है आपकी अंबेडकर नगर जिले में है। सुराहा ताल, सुराहा ताल जो कि अक्सर पूछा जाता है तो ये बलिया में है आपका। करेला झील आपकी कहाँ पर है? तो लखनऊ में है। करेला झील आपकी कहाँ पर लोकेट? लखनऊ। समसपुर झील, तो समसपुर झील तो ये आपका रायबरेली जिले में है। समसपुर जो आपका पक्षी विहार है जो कि रायबरेली में है, तो वो भी आपका रामसर स्थल में जो है सम्मिलित है। राधाकुंड झील आपकी मथुरा में है। बल्लापारा झील कानपुर में है। राजा का बाँध झील सुल्तानपुर में है। औंधी ताल जो कि वाराणसी में है, तो औंधी ताल झील कहाँ? वाराणसी में। मोती झील जो है आपकी कानपुर शहर है। रामगढ़ ताल जो कि अक्सर पूछा जाता है तो ये गोरखपुर है। और सेखा झील जो कि अलीगढ़ है। तो ये प्रमुख झीलें हैं। और रामसर स्थल में एक है आपका सरसई झील, जो कि सरसई जो नवार झील है जो कि इटावा ज़िले में, वो भी आपकी रामसर स्थल में सम्मिलित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यमुना जो नदी है तो उत्तर प्रदेश यमुना नदी बृहद चाप का निर्माण करती है। तो निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश कौन जो नदी है जो बृहद चाप का निर्माण करती है? तो यमुना नदी है। उत्तर प्रदेश में मथुरा, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी, हमीरपुर एवं कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे अवस्थित प्रमुख नगर हैं। रामगंगा नदी, रामगंगा नदी का उद्गम स्थल हिमालय की दूधाटोली श्रेणी पौड़ी गढ़वाल से होता है। रामगंगा नदी कार्बेट नेशनल पार्क से होकर बहती है। रामगंगा नदी कालागढ़, तो ये अभी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि कार्बेट नेशनल पार्क से पार्क से होकर बहने वाली नदी कौन सी? तो रामगंगा नदी है। रामगंगा नदी कालागढ़ उत्तराखंड के निकट बिजनौर जिला उत्तर प्रदेश से मैदानी भाग में प्रवेश करती है। अगली है शारदा नदी। शारदा नदी का उद्गम जो है कुमाऊं हिमालय मिलाम ग्लेशियर से होता है। प्रारंभ में इसे काली गंगा या गौरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है।
ये ध्येय आई में ये फैक्ट आपको मिला होगा कि जो कुमाऊं हिमालय से ग्लेशियर से होता है किस नदी का उद्गम है, तो शारदा नदी आपने पढ़ा है, टेस्ट भी लगाया है। शारदा नदी पीलीभीत एवं नेपाल की सीमा निर्धारित करती है। शारदा नदी ब्रह्मदेव के निकट मैदानी भागों में प्रवेश करती है। सांप की भांति टेढ़े मेढ़े मार्ग से होकर प्रवाहित होने वाली नदी शारदा नदी है। शारदा एवं घाघरा नदी का जो संगम है वह बहराम घाट के निकट होता है। अगली आपकी है घाघरा नदी। घाघरा नदी का जो उद्गम है वो मापचा चुंगो हिमनद यानी तिब्बत से होता है। घाघरा नदी की सहायक नदियाँ करनाली, सिख टीला, सेटी, बेरी, रापती एवं छोटी गंडक है। राप्ती जिला यानी राप्ती जो नदी है वो गोरखपुर जिले से संबंधित होगी, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। राप्ती नदी के किनारे प्रमुख शहर जो है गोरखपुर। इसे सरयू नदी के नाम से भी जाना जाता है घाघरा नदी को। तो बाराबंकी से जब होकर अयोध्या में पहुंचती तो वो घाघरा का सरयू नाम हो जाता है। अयोध्या जो है सरयू नदी के किनारे अवस्थित है। तो अयोध्या जो शहर है ये सरयू नदी के किनारे अवस्थित है। 1080 किलोमीटर प्रवाहित होने के बाद यह नदी छपरा बिहार के निकट गंगा नदी से मिल जाती है घाघरा नदी। अगली नदी है राप्ती नदी। राप्ती नदी का जो उद्गम स्थल है वह रकुमकोट नेपाल से है। राप्ती की प्रमुख सहायक नदी रोहिणी है। राप्ती एवं घाघरा नदियों का संगम देवरिया में बरहज नामक स्थान पर होता है। अगली है चंबल नदी। चंबल नदी का जो उद्गम है वह जनापा पहाड़ी महू मध्य प्रदेश से होता है। चंबल की प्रमुख सहायक नदियां काली सिंध, पार्वती एवं बनास हैं। चंबल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की सीमा को निर्धारित करती है। चंबल नदी पर बनाए गए प्रमुख बांध कौन से हैं, तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा गया है, यानी आर ओ आर ओ टेस्ट में आप भी देखे भी हैं ध्येय वाले में। गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध, ये सभी की सभी जो है चंबल नदी पर बनाए गए प्रमुख बांध हैं। वो ऑप्शन में आपने देखा रहा होगा कि बाण सागर जो बांध है वो कहाँ पर लोकेटेड, तो इनमें से नहीं था बाण सागर जो कि सोन नदी पर रहा है। तो टेस्ट लगाते लगाते आपको अभ्यास भी हो जाता है। चंबल नदी अपने अवनालिका अपर्दन एवं बीहड़ों के लिए प्रसिद्ध है। तो अवनालिका अपर्दन वाला जो जिला है सबसे अधिक वो इटावा है, आप प्रीवियस टॉपिक फैक्ट में देखे हैं आप। और बीहड़ों के लिए जो है प्रसिद्ध है चंबल नदी अवनालिका अपर्दन के साथ साथ। तो चंबल डाकू वहीं पर रहते थे बीहड़ के क्षेत्र में, है ना, पढ़ते हो आप। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंबल नदी उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना में मिल जाती है। अगली है आपकी नदी बेतवा नदी। बेतवा नदी का जो उद्गम है वह कुमरा गांव रायसेन मध्य प्रदेश में होता है। बेतवा नदी उत्तर प्रदेश की झांसी, औरैया, जालौन एवं हमीरपुर जिलों से होकर बहती है। यह नदी हमीरपुर के समीप यमुना नदी में मिल जाती है। इसका संस्कृत नाम वेत्रवती है। तो बेतवा नदी का संस्कृत नाम है वेत्रवती।
बेतवा नदी पर निर्मित प्रमुख जो घाट हैं, राजघाट बाँध के जलाशय को रानी लक्ष्मीशाही सागर के नाम से भी जाना जाता है। अगली है आपकी केन नदी। तो माता टीला, राजघाट ये सभी आपकी बेतवा नदी पर हो। केन नदी, केन नदी का जो उद्गम है वह कैमूर पहाड़ियों से होता है। इसे कर्णवती उपनाम से भी जाना जाता है केन नदी को। केन नदी एवं यमुना नदी का जो संगम है वह भोजहा बांदा के निकट होता है। अगली है सोन नदी। सोन नदी उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर एवं सोनभद्र जिले से होकर प्रवाहित होती है। सोन नदी की सहायक नदियों में रिहंद, कन्हार, उत्तरी कोयल आदि हैं। अगली है आपकी गोमती नदी। गोमती नदी का जो उद्गम है उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले की फुलहर झील गोमत ताल झील से होता है। गोमती नदी उत्तर प्रदेश के पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर। तो गोमती नदी उत्तर प्रदेश पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर, जौन जिले जौनपुर जिले से होकर प्रवाहित होती हुई गाजीपुर जिले में गंगा नदी से मिल जाती है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर नगर गोमती नदी के किनारे ही स्थित हैं। गोमती नदी की विभिन्न सहायक नदियां हैं गचाई, सई, जोमकाई, बरना, चूहा, सरयू, गिरी, कल्याणी और कथना है। टोंस नदी। टोंस नदी का जो उद्गम है वो तारमाकुंड, कैमूर श्रेणी, मध्य प्रदेश से होता है। टोंस की प्रमुख सहायक नदी बेलन नदी है। टोंस नदी पर कई प्रसिद्ध जलप्रपात स्थित हैं। टोंस एवं गंगा नदी का शीर्षा प्रयाग में होता है। टोंस एवं गंगा नदी का जो संगम है वह प्रयागराज में होता है। तो यूपी स्पेशल आप अच्छे से कवर कीजिए। आर ओ ए आर ओ में बीस प्रश्न आपसे पूछे जाने हैं। ध्यातव्य है कि टोंस नामक एक अन्य नदी जो कि यमुना में मिलती है, इसका उद्गम बंदरपूंछ पहाड़ी उत्तराखंड से होता है, परंतु यह उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती है। अन्य नदियाँ हिंडन नदी। हिंडन नदी से आपको याद आ रहा होगा जो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार है आपका, वह पूर्वी छोर जो है आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश मेरठ जिले में हिंडन नदी पर ही लोकेटेड है। दैमाबाद महाराष्ट्र गोदावरी नदी, मांडा जो आपका है जम्मू कश्मीर चिनाब नदी, बलूचिस्तान पाकिस्तान का जो कि सुतकांगेडोर है जो कि वह दास्क नदी पर स्थित। तो ये आपका जो पूर्वी है छोर सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार का, तो ये हिंडन नदी पर ही है आलमगीर उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर हिंडन नदी है। तो हिंडन नदी यमुना की सहायक नदी है। तो हिंडन नदी जो है यमुना की सहायक नदी है। यह सहारनपुर जिले में ऊपरी शिवालिक से निकलती है। यह गंगा और यमुना के बीच लगभग 400 किलोमीटर तक बहती है। कर्मनाशा नदी गंगा की सहायक नदी है।
तो कर्मनाशा जो नदी है वो गंगा की सहायक नदी है और यह बिहार के कैमूर जिले में स्थित कैमूर श्रेणी से निकलती है। यह उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर जिले के मैदानी भागों से भागों से बहते हुए आगे बिहार एवं उत्तर प्रदेश की सीमा का निर्धारण करती है। चौसा के निकट कर्मनाशा नदी गंगा में मिल जाती है। मगई जो नदी है गंगा की उपसहायक नदी है, गंगा की उपसहायक नदी मगई है। कोकरैल जो नदी है गोमती की सहायक नदी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रहे। आइए कुछ बॉक्स में दिए गए इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखते हैं। तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध हैं और उनका जो लोकेशन है किस नदी पर है और स्थित या निकटतम स्थान क्या है। तो गोविंद वल्लभ पंत सागर अक्सर मिलान करने को पूछा जाता है, जो कि रिहंद बांध के नाम से भी। तो गोविंद वल्लभ पंत सागर रिहंद बांध है जो कि रिहंद नदी पर है, ये पिपरी सोनभद्र जिले में है। ओबरा भी आपका जो बांध है यह रिहंद नदी पर राबर्टगंज सोनभद्र में है। माता टीला बांध बेतवा नदी पर ललितपुर में है। मुसाखंड कर्मनाशा नदी पर चंदौली जिले में। जिरगो बांध जिरगो नदी पर मिर्जापुर में। अहरौरा बांध गराई नदी पर मिर्जापुर में। मेजा जो बांध है बेलन नदी पर मिर्जापुर में। अधवा बांध अधवा नदी पर मिर्जापुर में। सिरसी बांध बखीर नदी पर है मिर्जापुर में है। अगला है आपका परीक्षा बांध, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है परीक्षा बांध, तो बेतवा नदी पर है झांसी में है। गढ़वा जो है गढ़वा नदी पर चित्रकूट में है। जामिनी बांध जामिनी नदी पर ललितपुर में है। रोहिणी बांध रोहिणी नदी पर ललितपुर में है। शहजाद बांध शहजाद नदी ललितपुर में। गोविंद सागर ये भी अक्सर पूछा जाता है, तो शहजाद नदी ललितपुर में है। सजनाम बांध संजनाम नदी ललितपुर में है। राजघाट बांध ये भी अक्सर पूछा जाता है, बेतवा नदी ललितपुर में। मौदहा बांध बिरमा नदी पर हमीरपुर में। सुकमा डुकमा बेतवा, तो सुकमा डुकमा बांध भी अक्सर पूछा जाता है जो कि बेतवा नदी पर झांसी में। चंद्रप्रभा बांध चंद्रप्रभा नदी चकिया चंदौली में। कन्हर, तो कन्हर बांध जो भी आपका कन्हर नदी पर है राबर्ट्सगंज सोनभद्र में। अर्जुन बांध अर्जुन नदी पर महोबा में। सलारपुर बांध कदरिया नदी पर महोबा में है। पथराई जो बांध है वो पथराई और सुखनाई नदी पर बना हुआ बांध है और यह झांसी जिले में है। ये प्रमुख बांध किस नदी पर बनाए गए हैं, किस जिले से संबंधित, आपने यहाँ पर कवर किया। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बच रहा है और वो आपका है उत्तर प्रदेश की रामसर आर्द्रभूमि स्थल। तो बखिरा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि संत कबीर नगर जिले में है। हैदरपुर आर्द्रभूमि मुजफ्फरनगर जिले बिजनौर से संबंधित है। सूर सरोवर जो ताल है ये आपका आगरा है, कीठम झील, सूर सरोवर ताल। पार्वती अर्गा पक्षी विहार गोंडा में, समन पक्षी विहार मैनपुरी में, समसपुर पक्षी विहार तो समान पक्षी विहार मैनपुरी, समसपुर पक्षी विहार रायबरेली है, सांडी पक्षी विहार हरदोई, नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव का जो कि सबसे पुराना पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार चंद्रशेखर के नाम से भी जानते हो, सरसई नवार झील इटावा का। और दसवां जो रामसर स्थल है उत्तर प्रदेश में ऊपरी गंगा नदी ब्रजघाट से नरौरा तक विस्तार है। तो ये सबसे पुराना है, सबसे पहले इसी को नोटिफाई किया गया था 2005 में। फिर 2019 में आप देख रहे हैं छः स्थलों को नोटिफाई किया, 2020 में फिर एक सूर सरोवर, 21 में फिर दो, है ना। इस तरह आप देख रहे हैं टोटल 10 रामसर स्थल हैं। तो पहले तो आपका उत्तर प्रदेश नंबर वन पर हुआ करता था पूरे देश में, जब पचहत्तर रामसर स्थल हो गए तो वर्तमान में आप जानते हो पूरे भारत में पचहत्तर रामसर स्थल हैं। सबसे अधिक जो है आपको वो तमिलनाडु में है, चौदह रामसर स्थल के साथ नंबर वन पर है। तो ये दस जो है रामसर स्थल है उत्तर प्रदेश के। UPPSC RO ARO में पूछा जा सकता है कौन सा रामसर स्थल आपको दे दी, चार लिस्ट बना के कोट मिलान करने को दे दे डिस्ट्रिक्ट या कौन सा सुमेलित नहीं, इस तरह पूछ सकते हैं। सबसे पहले जो नोटिफाई किया गया वो भी पूछ सकते हैं। तो ऊपर गंगा नदी रहा 2005 में नोटिफाई किया गया। इस तरह आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बाकी एमसी की प्रैक्टिस के माध्यम से आप कवर करेंगे सारे प्रश्नों को। इसी के साथ जो आपका फैक्ट रहा है उत्तर प्रदेश की नदियाँ, ताल, झील, बांध, पूरा का पूरा आपने कवर कर लिया है।